आज मैं आपको ये A-line maxi dress बनाना बताऊंगी। इसे आप कम कपड़े में बना सकते हो। तो मैंने इसे ढाई मीटर Georgette के कपड़े से और इसमें मैंने दो मीटर अस्तर का यूज़ किया है। So let's get started. पहले टॉप पार्ट की कटिंग करेंगी। तो यहाँ पर मैंने ये Georgette का कपड़ा लिया है और यहाँ अस्तर लिया है। तो पहले अस्तर पे कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बार फोल्ड करते हुए अस्तर को रखा है। इसकी लंबाई मैंने ली है सोलह इंच, इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पर ली है चौबीस इंच। तो टॉप पार्ट की रेडी लेंथ है पंद्रह इंच। तो यहाँ पर मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए सोलह इंच इसकी लंबाई रखी है। टोटल यहाँ पर चार लेयर हैं कपड़े की, एक साइड खुला मिलेगा, एक साइड बंद। बंद साइड से निशान लगाएंगे। तो साढ़े सात इंच यहाँ पे मैं शोल्डर का निशान लगा रही हूँ। आर्म होल भी यहाँ मैं साढ़े सात इंच ले रही हूँ। जितना शोल्डर होता है उतना ही आर्म होल लेते हैं। अब यहाँ चेस्ट की मार्किंग करेंगी। तो यहाँ पे चेस्ट थी छत्तीस इंच, तो छत्तीस का चौथाई भाग हुआ नौ इंच, उसमें आधा इंच लूजिंग लेते हुए साढ़े नौ इंच मैंने चेस्ट की मार्किंग की है। इसी तरह कमर का भी चौथाई भाग लेंगे। तो यहाँ तीस का हुआ साढ़े सात, तो आधा इंच लूजिंग लेते हुए आठ इंच मैंने कमर का निशान लगाया है। डेढ़ इंच इसमें मार्जिन का ऐड करेंगे। तो डेढ़ इंच की मार्जिन ज़रूर लेनी है। अब यहाँ साइड से एक इंच पर निशान लगाएंगे और हल्का सा राउंड शेप दे देंगे। आर्म होल की शेप ड्रॉ कर लेनी है। तो ये बैक आर्म होल और यहाँ पे फ्रंट आर्म होल आगे की तरफ ड्रॉ कर लेंगे। तो पहले बैक आर्म होल को हमें कट करना है। इसके बाद एक पार्ट को अलग कर लेंगे और यहाँ फ्रंट आर्म होल की गहराई दे देंगे। तो यहाँ पर अस्तर की कटिंग हो गई है। अस्तर को मेन फैब्रिक पे रखते हुए कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने फ्रंट और बैक दोनों पार्ट पे अस्तर को रखते हुए कटिंग कर ली है और इसको मैंने पिन से सेट कर लिया है जिससे कपड़ा खिसके नहीं। अब यहाँ स्लीव्स की कटिंग करेंगे। यहाँ स्लीव्स के लिए मैंने कपड़े को एक बार फोल्ड करते हुए रखा है। इसकी विड्थ है बीस इंच और इसकी लंबाई मैंने ली है तेरह इंच।
एक बार फिर से फोल्ड कर लेंगे। टोटल कपड़े की चार लेयर मिलनी चाहिए। तो एक साइड खुला मिलेगा और एक साइड बंद। खुली साइड से निशान लगाएँगे। तो नीचे से साढ़े तीन इंच पर मैं निशान लगा रही हूँ और ऊपर की तरफ भी साढ़े तीन इंच पर निशान लगाना है। और जहाँ पर निशान लगा है साढ़े तीन इंच का, वहाँ से हमें ऊपर तक एक कर्व बना लेना है। इस तरह से स्लीव्स का आकार बना देंगे। यहाँ पे हमारे आर्म होल था पंद्रह, पंद्रह का आधा साढ़े सात पे मैंने निशान लगा लिया है। आगे की मोरी यहाँ पे मैं साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा रही हूँ। लाइन ड्रॉ कर लेंगे और डेढ़ इंच मार्जिन का रख लेंगे। तो डेढ़ इंच मार्जिन का ज़रूर लेना है। कटिंग कर लेंगे। स्लीव्स को ओपन करेंगे और फ्रंट आर्म होल की गहराई दे देंगे। तो यहाँ पे आपको कपड़े के सीधे उल्टे का बहुत ध्यान देना होगा। तो फ्रंट आर्म होल में मैंने इस तरह हल्की सी गहराई दे दी है। स्लीव्स के लिए रफल बनाएंगे। इसके लिए यहाँ पर मैंने दो कपड़े के पीस लिए हैं। इनकी लंबाई और चौड़ाई पंद्रह इंच है। एक बार कपड़े को फोल्ड करेंगे और दोबारा से फोल्ड कर लेना है। तो टोटल कपड़े की यहाँ पर आठ लेयर मिलेंगी। एक साइड बंद, एक साइड खुला हुआ। बंद साइड का जो कॉर्नर है वहाँ से निशान लगाएंगे। तो साढ़े सात इंच यहाँ पर मैं लंबाई ले रही हूँ। गोलाई देते हुए कटिंग कर लेनी है। इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे हमें हाई लो स्लीव क्रिएट करनी है। इसके लिए इसको एक बार फोल्ड करेंगे और चार इंच का डिफरेंस रखेंगे दोनों में। इस तरह से बड़ी छोटी स्लीव्स बन जाएंगी। अब जो हमारी ऊपर की स्लीव है उसमें मार्जिन को छोड़ते हुए फोल्ड कर लेना है और इसको कपड़े पे रखते हुए निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर दो इंच मिला है तो दो इंच पर निशान लगाते जाएंगे और एक राउंड कर्व बना लेंगे। मार्जिन के लिए कपड़ा छोड़ देंगे। ये हाई लो रफल स्लीव की कटिंग हो गई है। अब जो छोटा वाला हिस्सा है वो ऊपर की तरफ रहेगा स्लीव्स में और जो लंबा वाला है वो नीचे की साइड। इस तरह कपड़े पे सेट कर लेना है।
अब बॉटम की कटिंग करेंगे तो बॉटम के लिए पहले मैं अस्तर पे कटिंग करूँगी। तो अस्तर को मैंने एक बार फोल्ड करते हुए रखा है। यहाँ पर इसकी लंबाई मैंने टोटल ली है चौंतीस इंच। अस्तर की लंबाई मेन फैब्रिक से दो इंच कम रखते हैं और इसकी चौड़ाई यहाँ पर मैंने ली है साठ इंच। तो कपड़े को एक बार फिर से फोल्ड करेंगे। तो बंद साइड से कमर का फोर्थ पार्ट लेना है जो कि हुआ साढ़े सात, और जिसमें हमें तीन चार इंच लूजिंग का रखना है। तो यहाँ पे मैंने साढ़े दस इंच पर निशान लगाया है। अब इस निशान को बॉटम के कॉर्नर तक मिला देना है। इस तरह तिरछी लाइन बनानी है और कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पे कपड़े के दो पीस मिलेंगे, एक फ्रंट पार्ट और एक बैक पार्ट। यहाँ मेन फैब्रिक पे कटिंग करेंगे। तो मेन फैब्रिक को भी मैंने फोर फोल्ड में रखा है, एक साइड खुला हुआ और एक साइड बंद। बंद साइड से निशान लगाएंगे। मेन फैब्रिक की जो लंबाई यहाँ पर मैंने ली है छत्तीस इंच। यहाँ पे भी कमर का फोर्थ पार्ट लेंगे साढ़े सात और उसमें चार से पाँच इंच की लूजिंग, जितना आपका फैब्रिक हो उतना लेना है। तो यहाँ पर मैंने लिया साढ़े बारह इंच। तो ऊपर साढ़े बारह इंच पर निशान लगाया है। इस निशान को बॉटम के कॉर्नर तक मिला देना है। तिरछी लाइन बनानी है और जो बॉटम का कॉर्नर है वहाँ पे नीचे से दो इंच पर निशान लगाएंगे और एक हल्का सा कर्व बना देंगे साइड से। बस हमें हल्की सी गोलाई देनी है। कटिंग कर लेंगे। तो बहुत ही ईजिली आप बॉटम की कटिंग कर सकते हैं। इस तरह आप ईजिली इस ड्रेस की कटिंग कर सकते हैं। ड्रेस की स्टिचिंग वीडियो देखने के लिए पार्ट टू को ज़रूर देखें। Thanks for watching.